हेलो डिये स्टुडेंट स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आई स्मार्ट सॉलीशन पर आज की स्वीडियो में क्लास्ट्रेंथ की साइंस मिन्स फिजिक्स के चैप्टर सेकेंड को अब बोलते हैं जो काफी जाए इंपोरेंट नाम से और यहां पर इम्पोरेंट और साथ मुष्ट की डिमस्त्रेशन एक्सप्रेमेंट दोनों ही आप करने वाले वीडियो और यह कॉंसेप्ट आपके लिए काफी ज़दे यूसफुल हने वाले वीडियो आपको पसंदा दे वीडियो को लाइक करने ना भूले अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल सुस्क्राइब जरूर करतें जिससे कि आने वाले सभी लेटेस्ट टॉपिक आपके पास तैम पर पूश सकें। जो मैं explain कर रहा हूँ जो आपको बता रहा हूँ सिर्फ ऐसी अपने language में create करकर आप बना कर लिए आपके marks complete हो जाएंगे फर्स्ट यह magnetic effect of current है magnetic effect of current हम discuss कर चुके हैं पहली वीडियो में होता क्या है इसका दूसरा नाम electromagnetism है यह तोनों point लिखना है second इसकी discovery सबसे पहले की और स्टेट experiment के बाद यह चीज़ confirm ही थी क्या एक मेरे पास electric wire भी magnetism का इफेक्ट चोग कर सकती है और स्टेट की experiment जो की 19 1820 में और स्टेट ने experiment किया था what he found that he found that a current carrying wire is able to deflect a compass needle what he what he was found that that he was found that electrical wire a current carrying wire was able to deflect a compass needle compass आपको पता हो चोटी सी magnet वाली needle होती है जो चोटी तीन बो बोल सकते है tiny pieces जो होती है आपने देखी होगी ज्यादतर उससे पहले अगर कहां पर युस compass दिखा हो उन्हें mobile में भी आती है वैसे तो compass ज्यादतर watch में भी आती है direction north or south बताती है में deflect भी देखा है कैसे move करती है जैली के पर water के पर रखी हो उसे बोलते compass needle यह हमारे पास दो point है जो आपको mention करना है third point का है एक current flowing इने wire अगर किसी भी wire मेंगर current flow हो रहा है always gives rise to magnetic field around it यानि कि मेरे पास किसी भी wire मेंगर current flow रहा है जितनी ज्यादे मैं current की strength बढ़ाता जाओंगा वैसी हो magnetic field की strength increase करते चला जाएगा तो आपको point याद रहे है current की strength बढ़ रही है current की जैसे मैंने माना यह वाली तार के आसपास current है तो यहां इसके आसपास magnetic field भी होगा कहते है ना वह कि बिजली के पास मचाना खीच लेगी ऐसा कुछ sentence बोला जाता है तो खीचने वाले concept यह यह आसपास क्या magnetism show करती है magnetic effect show करती है ज्यादा high voltage की में अगर light हुई जैसे ग्याराजार बाराजार यह वोड़ लेट वाली light हुई तो बोलते दूर से खेच लिचती है तो अब्यसी बात है current की strength हाई हो गई तो magnetic field भी हाई होगा सार हमें क्यों खीचती है क्योंकि इंसान की body में भी magnetism होता है magnetic होता है कहां कहां पर होता है brain more heart में पाया जाता है इसको हम अपने next concept में जब हम आपको MRI वाला concept पढ़ाएंगे तब भी हम इस concept को discuss करेंगे क्या third point लिखना है clear हो गया fourth one क्या है कुछ इसके examples लेख लेते हैं जहां पर electromagnetism या फिर magnetic effect of electric current का use के रहता है motor की बात करना है electric generator की बात करना है telephone radio इन्हीं सब में magnetism का process हमें देखने को मिलता है इसलिए बोलते है राग को सर के पास phone को रख कर नहीं सौना चाहिए क्योंकि इस से magnetism rays जो है जिसमें दो सेल है जोगी वैटरी अभी two cell switch मेरे पास अभी open है it means flow of electric current नहीं है compass needle बिलुकिल neutral form में कोई भी deflection नहीं शो कर रही है इतर नॉर्मल है यह मैंने direction लिखी है north है south है जहां रखना है compass needle का जो भी arrow वाला पार्ट मिल्स जो रैड वाला पार्ट होता है वो नौर्थ होता है जो silver वाला पार्ट होता है gray वाला वो मेरे पास south होता है यह point के लिए basic जो है अब इसी wire को अगर मैं switch को close कर दूँ यह electric current flow होना शुरू हो जाएगा switch close हो गया electric current flow होना शुरू सो मुझे मैं आपको इस छोटे सा point बता दूँ chapter 2 magnetic effect of electric current में सबसे बड़ा funda क्या रहने वाला है direction का marks पक्का बच्चों के इसके पर कटने के chances रहते हैं direction वाला concept पूरे chapter में killer होई नहीं पाता अगर आप basic से one by one chapters के concept पढ़ते पढ़ते हैं कि direction clear करते चलेंगे तो आपको topic म कभी भी doubt नहीं आगा question तो अच्छे से treat कर सकते हो अच्छे से face कर सकते हो आपने देखा मेरे पास minus वाला terminal नीचे है plus वाला terminal उपर है तो plus से negative तक मेरे पास current चलने वाला it means direction of current from a to b up to down a से b है अप से down है अगर मैं नीचे positive उपर negative कर देता मेरे पास b से a होता down to up होता दोने नहीं किया सा सकते एक्जामने ज्यादा तर जो बुक्स में होता इसको अड़ा देते हैं तकि बच्चा कनफीज हो तो आप question को अच्छे से समझे concept क्या है तब आपको बिल्गुल भी प्रोशानी नहीं होने वाली है जैसे भी star में इस wire में current flow होगा वैसे ही और स्ट्रेट ने क्या देखा कि जो उसके पास में compass रखी थी उसकी needle ने deflect होना शुरू कर दिया it means the needles of compass is showing the deflection क्या deflection शो कर रही है उसने बोला क्या ऐसा है क्या एक्स पर मैं तो सिर्फ और सिर्फ wire में current पास किया है मैंने compass को तो कुछ निया लेकिन compass की needle deflect क्यों हो रही है उसने बोला इस move होना deflector ना सुरू होगा इसका मतलब electric current क्या शो कर रहा है magnetic effect शो कर रहा है concept को अच्छे से द्यान रखना है यह इसका बिल्कुल output था magnetic effect कैसे कैसे शो किया यह किसी ने बताया मैं Austin ने बताया 1820 में बताया तीनों point अपनी theory में mention कर देना तीनों-चारों point आपकी theory में marks कटन कि बिल्कुल chances नहीं है दोनों ही diagram बना देना है सिर्फ और सिर्फ two से five minute का case है जैसे जैसे मैं explain करें यहीं सबको चारों-पाच्छों point को लिखो key points को अच्छे से revise कुलो दोनों diagram बनाओ आपका concept theory marks का बिल्कुल ready हो जाएगा होप सो concept और इसमें पढ़ाएगे सारे पार्ट आपको उच्छे से clear होंगे वीडियो आपको पसंद आजए वीडियो आपको पसंद आदे वीडियो को लाइक करना ना भूला कर आप चैनल पर नहीं तो चैनल सिस्क्राइब जरूर कर दे जिससे कि आने वाले सभी notes important topics आपक time to time पहुच सके. Thanks.